हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ किस तरीके से आप अपने फ़ोन में, जो कि आप रेडमी के फ़ोन में wallpaper चेंज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर यही सब बात करने वाला हूँ। फ्रेंड्स, अगर इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में घंटे का ऑप्शन आए तो उसे भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं मेरे पास है रेडमी का फ़ोन, रेडमी बोलते हैं इस फ़ोन को, और इसमें आपको बताने वो Redmi 9i बोलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। आपको सेटिंग में जाने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। तो उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखता है, तो आपको डिस्प्ले पे क्लिक करना है। डिस्प्ले पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे नीचे एक बार फिर से फुल स्क्रीन डिस्प्ले दिखेगा। तो आप देखेंगे तो यहाँ से आप फुल स्क्रीन और बटन वाले स्क्रीन को भी इनेबल कर सकते हैं, यानी कि इस वाले से आप नोच गायब कर सकते हैं, बिल्कुल ही यहाँ से गायब हो जाएगा। ये स्क्रीन इस टाइप का आ जाएगा फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। ठीक है, इस टाइप से आप इसको रिमूव कर सकते हैं या फिर ला सकते हैं। ठीक है, ये तो नोच का हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स इसको वापस लाना हो तो बहुत ही आसान है, बस आपको आ, इसको एक बार समझना होता है, ये ऑटोमेटिकली ये बैक हो जाएगा। ये देख सकते हैं बोल रहा है इस तरीके से। इसके बाद डन कर दीजिए। तो ये तो यहाँ से बटन वगैरह हाइड हो गया है, और इसको बैक करना होगा तो इस तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे wallpaper चेंज करेंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे कूल wallpaper देखने को मिलता है, लाइव wallpaper देखने को मिलता है। तो आपको जो भी पसंद आता है वो सेट कर सकते हैं। यहाँ से लाइव wallpaper आप देख सकते हैं, ये भी सेट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा लगता है यहाँ से आप अगर आप सेट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और यहाँ से आप wallpaper, इसको बैक कर देता हूँ पहले। अगर आप चाहते हैं यहाँ पे और भी wallpaper, रेडमी का wallpaper भी देखने को मिल जाता है डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के, तो वो भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो आपको काफ़ी रेडमी के फ़ोन में काफ़ी कलेक्शन देखने को मिल जाता है। और कई लोगों का सवाल होता है कि जो डिफ़ॉल्ट ऐप होता है वो कैसे सेट करेंगे। ये तो रेडमी का ये ऐप से देखने को मिलता है जो इनके फाइल में। यहाँ पे माई पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे इस तरीके से दिखेगा, यहाँ पे wallpaper दिखेगा। तो इसे बोलते हैं डिफ़ॉल्ट wallpaper, जो कि ये रेडमी का थीम वगैरह होता है। तो आप यहाँ से इजीली आप कोई सा भी थीम को चेंज कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और इसी प्रकार से आप सेट कर सकते हैं। तो फॉर एग्ज़ाम्पल मैं ये वाला सेट कर लेता हूँ और उसको अप्लाई कर देता हूँ। अप्लाई करने के बाद आपको होम स्क्रीन पे क्लिक करना है और आप देखेंगे कि आपका wallpaper यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप भी wallpaper चेंज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.